नमस्कार, आप देख रहे हैं The Front, मैं हूं नवीन। महाराष्ट्र में कोरोना को लेकर किए गए लॉकडाउन के बीच एक बार फिर से सियासी हलचल शुरू हो गई है। एक ओर जहां महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और बीजेपी नेता नारायण राणे ने सोमवार को राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी से मुलाकात कर राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है, वहीं दूसरी ओर उद्धव ठाकरे के घर पर एक गुप्त बैठक हुई है। इसके साथ ही राजनीतिक गलियारे में चर्चा शुरू हो गई है कि क्या महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी सरकार खतरे में है या फिर केंद्र सरकार कोई बड़ा फैसला लेने की तैयारी में है। जानकारी के मुताबिक महाराष्ट्र का सत्ता का केंद्र बने मातोश्री, जो कि उद्धव ठाकरे का घर है, वहीं एनसीपी और सुप्रीमो शरद पवार, CM UddhavThackeray और शिवसेना नेता संजय राउत के बीच सोमवार शाम गुप्त बैठक हुई। यह बैठक महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि लंबे अंतराल के बाद एनसीपी सुप्रीमो मातोश्री पहुंचे थे। हैरान करने वाली बात यह है कि विधानसभा नतीजों के बाद 36 दिनों तक चले सत्ता के संघर्ष के बीच एक बार भी शरद पवार मातोश्री नहीं गए और इस वक्त उनका मातोश्री में जाना कई सवाल खड़े कर रहा है। इससे पहले सोमवार को ही राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने एनसीपी प्रमुख शरद पवार को मिलने के लिए राजभवन बुलाया था। उनके साथ एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल भी थे। 20 मिनट तक चली मुलाकात के बाद बाहर निकलकर प्रफुल्ल पटेल ने कहा कि राज्यपाल के बुलावे पर हम यहाँ आए हैं, हमारे बीच कोई राजनीतिक चर्चा नहीं हुई है। हालांकि प्रफुल्ल पटेल का बयान लोगों को गले नहीं उतर रहा। अगर राजनीतिक चर्चा नहीं करनी थी तो फिर राज्यपाल के शरद पवार को मिलने क्यों बुलाया था। पिछले कुछ दिनों के घटनाक्रम को देखते हुए महाराष्ट्र की राजनीति में दखल रखने वालों यह लग रहा है कि राज्य की राजनीति में कुछ तो पक रहा है। राज्य की महाविकास अघाड़ी सरकार, खासकर शिवसेना और राज्यपाल के बीच बढ़ते टकराव और राज्य में कोरोना वायरस के अनियंत्रित होने जाने के खबरों के बीच राष्ट्रपति शासन की चर्चा चलते शरद पवार का राज्यपाल से मिलने जाना कई तरह की राजनीतिक चर्चाओं को भी जन्म दे रहा है। इसी की एक बड़ी वजह शरद पवार के साथ एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल का राजभवन जाना भी है, क्योंकि प्रफुल्ल पटेल अपने गुजराती कनेक्शन की वजह से केंद्र की राजनीति में अमित शाह और नरेंद्र मोदी के भी करीबी माने जाते हैं। सूत्रों के मुताबिक करीब 20 दिन पहले ही देवेंद्र फडणवीस, चंद्रकांत पाटिल और अमित शाह के बीच एक बार मंत्रणा हो चुकी है। इसके बाद ही बीजेपी ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को टारगेट करना शुरू किया है। सरकार के खिलाफ राज्य भर में बीजेपी का आंदोलन, बीजेपी नेताओं का सोशल मीडिया पर शिवसेना के खिलाफ आक्रामक होना, देवेंद्र फडणवीस को सीधा उद्धव ठाकरे को टारगेट करना, केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल का रविवार को उद्धव ठाकरे पर सीधा हमला बोलना और एनसीपी के खिलाफ मौन रहना। राजनीतिक विश्लेषकों की नज़र में सरकार और राजभवन के बीच विभिन्न मुद्दों पर लगातार बढ़ते जा रहे टकराव के मद्देनजर यह सामान्य संकेत नहीं है।
मुंबई और दिल्ली की राजनीतिक गलियारों में यह भी चर्चा है कि बीजेपी जल्द से जल्द कुछ भी करके महाराष्ट्र की सत्ता में वापस आना चाहती है, फिर चाहे यह शिवसेना के साथ हो या शिवसेना के बगैर। दिल्ली के सूत्रों का यह भी कहना है कि महाराष्ट्र में बीजेपी की सत्ता का रास्ता राजभवन से ही निकलेगा, इसलिए बीजेपी लगातार राज्य में इस तरह का माहौल बनाने की कोशिश कर रही है जिसमें राजभवन राजनीति के केंद्र में रहे। वैसे शरद पवार कब क्या कर दे, कोई अनुमान लगाना मुश्किल है। आने वाले कुछ दिन महाराष्ट्र की राजनीति में कुछ बड़े बदलाव की ओर इशारा कर रही है। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube channel The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।